का यहलो एवरीटां स्वागे आप सभी का फैन्टम गुरुजी चानल पर तो वी फार्मसी का आप का रजिस्टरेशन प्रोसे से स्टार्ट हो चुका है किस तरीक नहीं वना बता हमां प्राइबवन किस तरीकर से आपको पुना रेजिस्ट्रेशन करना थिक तो यहांपका सा कर दो पहले कि अपुरा प्रोसेस को देख लेते हैं तो यह देखिए आपका इस तरीके से हैं तो जिस तरीके साब अपना को भरना चाती हो वहां से स्टाट कर सकते हैं अब जैसे यहां पर क्लिक करेगा अगर आपको डालना पड़ेगा एप्लिकेस नंबर और रोल नंबर और आपका डेट अब यहां सब कर जाएगा और अगर आप सिधा नीट कड़ा लोगे तो आपको दिखावा है आपका है यहां से तो कोई प्रॉलम नहीं है यह आपके चालू रहेंगे अगर आपना ऐसा कोई नंबर डाल दिया जो आपके ऊपर नहीं है अब उस पर SMS नहीं आएगा तो फिर बात में प्रॉलम सा सकती है क्योंकि वह कभी उनको कम्यूनिकेशन करना है तो वह मुबाइल नंबर से और यह इमेल इडिस से आपका हिल्प करेंगे ठीक है तो इस तरीके से अब बात में पासवर्ट पासवर्ट के लिए ध्यान में र यह सब का इस्तिमाल करते हुए आपको अपना पासवर्ट बराना है इसमें से अगर एक भी आपका इस्तिमाल नहीं हुआ तो फिर आपका पासवर्ट बराओगे ना वह मतलब लेगा निवह ठीक है तो इस तरीके से आप इसको एक बर अच्छे से देख लिएगा और उसके जैसे आपका अपना पासवर्ट बनाया था उसको यहां पर डाल दीजेगा और यहां से साइड इन कर दीजेगा आपका फार्म ओपन हो जाएगा उसके बाद एपलिकेसं फॉम जो है वह आप अपना फिल कर दीजेगा यह रजिस्टेशन फॉम है उस तरीके साब करो और इ इसमें बस डॉकोमेंट अप्रोड करना है ज्यादा कुछ प्रोसेस नहीं उसमें ठीक है तो इस तरीके से सही सारी चीजे है इतने सारी कॉलेज जैसे बहुत सारी कॉलेज आप एक करके देख सकते हैं उनको कोई प्रलम नहीं और इसमें कितना फीस लागेगा जैसे अने इसमें कितना लगेगा उसके उपर मनें वीडियो बना कर रखा है आप देखिए आपको दिख जाएगा ठीक है फिर इंटेक ए इस नॉइंबर तक पांच बजे तक यह बाद में एक दुद दिन और एक्सिटेंट लेकिन कोशिज करना कि आप एक तारीक तक अपना फॉर्म को फिल कर दो ठीक है फिर आपका वह भी चलो होगा इस्कूरूटनी मतलब आपने फॉर्म तो भर दिया लेकिन आपने डॉकु कर दो वह खुदी वह मतलब पुरचे को करके डाल देते हैं ठीक है अगर रहेगा तो फॉर्म वेरिफाइट हो जाएगा आपका और कोई प्रॉलम रहेगा तो फिर आपके मुवाइल नंबर पर कॉल करते हैं अगर प्रॉलम कुछ आया तो फिर आपको जो भी करो अपने फॉर्म को स्कैन करके मतलब डॉकुमेंट जो स्कैन करके उसको अप्लोड कर देना वह खुद चेक कर लेंगे और फॉर्म को वेरिफाइट कर देंगे दोस परसेंट ही ऐसे कुछ प्रॉलम से जहां पर कुछ प्रॉलम सराइज हो जाता है तो उस केसमें क्या है आपको करते हैं फिर कॉल करके आपको बताएंगे कि एक बार फिर से दुबार से अपपलोड करो ठीक है अगर आपने अप्लोड कर दिया तो अच्छी बात है और नहीं अप्लोड किया तो आपको उस कॉलेज में जाके ना दिखाना परता है कि यह सा मेरा डॉकुमेंट है आप चेक कर लेजिए एकदम सही रहेगा फॉर्म आपका वेरिफाइड हो जाएगा ठीक है तो आप इसी स्कूटनी सही चले जाओ फिजिकल स्कूटनी में कोई मतलब इसमें तो जाना होना रहता है एक आपको डेट देगा एक टाइम देगा उसी टाइम पर जाकि आपको स्कूटनी कराना परता है ठीक है तो मनें बता दिये आपको 10 श्कूटनी करना और फिजिकल स्कूटनी करो मासी करो इस क्हूंच और इस स hedge को यह सब दो चाहिए सब्लेक्र मैं अगर आपने जो बज़ोите तक फॉर्म को फिल नहीं किया तो उसके बाद आपका ना नॉन कैप शेट रहेगा मतलब मैंजमेंट के शेट रहते हैं उसके लिए फिर आप अप्लाई कर सकते हो तो यहां से कर लीजेगा मतलब कर लीजेगा और उसमें जो आपके जो जो नंबर आपको मिला है कर दो अपना फिल करना चाहिए और उस तरीके से अपने फिल कर दो आप तो कुछ ज्यादा नहीं एकदम छोटा सा प्रोसेस है मैंने आपको प्रणा समझा दिया है इस तरीके से आप अप्लाई करो अगर कोई प्रॉलम आता है तो वीडियो में कमेंट कर देना आप जो भी प हॽआ कर दो दो कि की मैंट कर दिया है इससे भी लो आपको बदया है जो बदिया स्झा।